हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आप सबका स्वागत है Meri Rasoi में। और आज यहाँ बनने जा रहा है French फ्राई। आज की रेसिपी French फ्राइज़ की रेसिपी है। तो इसके लिए हमें बड़े बड़े आलू चाहिए, पहाड़ी आलू जो होते हैं वो आलू चाहिए हमें। और इन्हें साइडों से कट करके हमें अच्छे से स्क्वायर शेप के फिंगर्स काटने हैं आलू के। और इसे मैं छोटे छोटे हैं वो भी काट ले रही हूँ, बस उनके किनारों को काट के हम एक फ़ाइन रेक्टेंगुलर शेप दे देंगे। छोटे छोटे भी फ्राइज़ बहुत ही अच्छे लगते हैं, बस उनके किनारे बिल्कुल बराबर होने चाहिए। तो इसे हम अच्छे से साफ़ पानी में धो लेंगे एक दो बार। तो ये देखिए पानी में कितना गंदा सा पानी हो जाता है हमारा। एक बार मैंने इसे धो लिया है। अब इसे हम गर्म पानी में वॉश करेंगे। तो पानी को मैंने उबाल लिया है, साथ ही साथ आलू को हमें नहीं डालना है। पानी पहले उबाल लेंगे, उसके बाद गैस बंद करना है हमें। गैस बंद करने के बाद ही इसमें आलू को डालेंगे और उसमें हम आलू को पाँच मिनट तक पड़े रहने देंगे, जिससे कि जितना ज़्यादा स्टार्च हो सके निकल जाए। तो इसे थोड़ा हम बीच बीच में हिला देंगे। इससे आलूओं का कलर हल्का सा पीला हो रहा है। ये आलू पक नहीं रहे हैं, बस कलर चेंज हो रहा है बस इनका। तो आइए पाँच मिनट हो गया है, अब इसे हम छान लेते हैं। इसका पानी देखिए थोड़ा वो भी गंदा हो गया था, तो उसमें भी थोड़े बहुत स्टार्च निकले हैं। और ये देखिए आलू हमारा पका नहीं है, बस ज़रा सॉफ्ट हो जाते हैं बस। अब हम इनको ड्राई करेंगे। तो इसे मैंने किचन टॉवल पे फैलाया है और इसे अच्छी तरह से मैं कपड़े से, तौलिया से सुखाऊंगी। और हो सके तो दो मिनट इसी तरह से फैला कर छोड़ दें, ताकि जो एक्स्ट्रा वाटर भी होगा वो सूख जाएगा। बिल्कुल ड्राई करके ही हमें French फ्राइज़ तैयार करना है। फ्रेंड्स, बाहर से जब हम French फ्राई लेते हैं, फ्रोज़न French fries पैकेट में आते हैं, वो बहुत ही महंगे पड़ते हैं। तो आप आसानी से इसे घर में तैयार कर सकते हैं अपने बच्चों के लिए, फ्रेंड्स के लिए, फैमिली के लिए। ये बहुत ही जल्दी से बन जाएगी और चाहे तो आप इसे फ्रीज़र में भी हाफ कुक करके रख सकते हैं। तो ये देखिए मैंने पानी सुखा लिया है और इसे हम फ्राई करेंगे। तो इसे दो बार फ्राई करेंगे।
ये देखिए, एक बार फ्राई हो गया है, बस इस पर एक वाइट सी लेयर आ जाती है, फर्स्ट लेयर। उसके बाद इसे हम निकाल लेंगे और इसे चाहे तो आप स्टोर करके रख सकते हैं फ्रिज में आसानी से और हफ्ते भर तक रख सकते हैं। बच्चों को जब भी मन करे आप फ्राई करके इसे दे सकते हैं। तो मैंने इसे थोड़ी देर छोड़ दिया है, करीब दो घंटे तक मैंने इसे छोड़ दिया ड्राई होने के लिए, बिल्कुल ठंडा। फ्रीज़र में भी नहीं रखा हमने, इसे बाहर ही मैंने सूखने के लिए छोड़ दिया था। और फ्रेंड्स, बस मैंने एक पिंच इसके ऊपर कॉर्नफ्लोर छिड़का है, बिल्कुल पता नहीं चलना चाहिए इतना डाला है मैंने, बहुत ही थोड़ा सा डाला था। तो आप अच्छे French फ्राइज़ के लिए आप थोड़ा सा उसमें कॉर्नफ्लोर डाल सकते हैं, तो क्रिस्प हो जाता है हमारा French फ्राइज़। और ये देखिए, हल्का गोल्डन ब्राउन होने पर हम इसे निकाल लेंगे। तो ये सेकंड राउंड हमने इसे डीप फ्राई कर लिया है। अब ये खाने के लिए बिल्कुल तैयार हो गया है क्रिस्प French फ्राइज़, और हल्का सा ब्राउन कोट भी आ गया है इसमें। अब इसमें हम कुछ मसाले भी ऐड कर सकते हैं। इसे डायरेक्ट खाने में अच्छा नहीं लगेगा क्योंकि ये अभी इसमें सॉल्ट भी नहीं है, कोई मसाले नहीं हैं। तो मैंने इसमें कुछ मसाले डाले हैं, तो आप इनमें कोई भी मसाले डाल सकते हैं, ओनली चाट मसाला भी डाल सकते हैं। ये थोड़े से मैंने चिली फ्लेक्स डाल दिए, आप जितना तीखा पसंद करते हो उसके अकॉर्डिंग डालें इसमें मिर्च। और उसके बाद थोड़े से ऑरिगेनो वो भी डाल सकते हैं इसमें। तो ये करीब मैंने आधा चम्मच के बराबर ऑरिगेनो लिया है, वो डाल देंगे। और काली मिर्च का पाउडर वो भी इसमें ऐड कर सकते हैं, या डायरेक्ट आप चाट मसाला भी डाल सकते हैं। ऑरिगेनो चिली फ्लेक्स ना हो तो चाट मसाला भी आप डाल सकते हैं। बहुत ही टेस्टी चटपटी सी फ्रेंच फ्राई बन जाएगी। थोड़ी सी काली मिर्च ये देखिए डाल दिया दोस्तों। अब इन सबको हमें मिलाना है, तो आप बड़ी सी बर्तन लेके अच्छी तरीके से इसे मिला सकते हैं। अब हमें मिलाने के लिए मैं इसके ऊपर ऐसे ढक्कन रखूँगी और इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे, अच्छे हिला हिला के कि चारों तरफ अच्छे से कोट हो जाए मसाले।
और बस तैयार है हमारे French फ्राइज़। इसे आप बच्चों के लिए शाम के टाइम पे दे सकते हैं, जब बच्चे शाम को स्नैक्स मांगते ही हैं, सभी के घर में ऐसे होते हैं, शाम के टाइम पे बच्चे स्नैक्स की डिमांड बहुत ज़्यादा करते हैं। तो ये देखिए क्रिस्प इतना बना है, मैं आपको दिखाती हूँ, इसे उछाल के दिखाती हूँ। इसकी आवाज़ सुनिए, देखा, ये इतने क्रिस्प हैं और अंदर से ये बहुत ही सॉफ्ट रहेंगे। तो आप इसे तोड़कर भी देख सकते हैं, अंदर से सॉफ्ट और बाहर से क्रिस्प। तो ये ऐसे ही होने चाहिए। तो आप भी अपने घर में ऐसे बनाएं और इसे आप सॉस के साथ, आपकी मर्ज़ी जैसे भी खाए, सॉस, हरी चटनी, मेयोनीज़ और मैंने सॉल्ट देखो बाद में नहीं, पहले नहीं डाला था इसलिए अभी डाल दिया है। तो आप इसमें ब्लैक सॉल्ट भी डाल सकते हैं, मैंने अभी डाल दिया है। और इसको थोड़ा अच्छी तरह से हमको मिक्स करना है। फिर सॉस, चटनी या मेयोनीज़ के साथ आप इसे बच्चों को दे सकते हैं। बच्चे सॉस, मेयोनीज़ बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं, उसके साथ आप French फ्राइज़ दे सकते हैं। तो आप भी ये रेसिपी ट्राई करें, आपको कैसी लगी तो अपने एक्सपीरियंसेस हमसे शेयर करें कि आपको ये French फ्राइज़ की रेसिपी कैसी लगी। और फ्रेंड्स, अभी कौन सी वीडियो में आगे नेक्स्ट बनाऊँ या ये भी आप मुझे सजेस्ट कर सकते हैं। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye friends.